छत्तीसगढ़ विधानसभा में आज वित्तीय वर्ष 2024-25 का बजट पेश किया गया है। यह विष्णुदेव साय सरकार और वित्त मंत्री ओपी चौधरी का पहला बजट है। सीजी बजट 2024 विष्णुदेव साय सरकार का पहला बजट पढ़ें। वित्त मंत्री ओपी चौधरी की बड़ी घोषणाएँ, एक घंटा 24 मिनट का बजट भाषण। वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने आज अपना पहला बजट प्रस्तुत किया। यह बजट भाषण करीब एक घंटा 24 मिनट तक चला। न कोई नया कर लगाया गया है और न ही कर वृद्धि की गई है। नया कर लगाए स्वयं के आय में 22 प्रतिशत की बढ़ोतरी का लक्ष्य रखा है। इक्यानवे हजार पांच सौ बीस करोड़ कर्ज भार, एक लाख साठ हजार पांच सौ सड़सठ करोड़ शुद्ध व्यय, एक लाख सैंतालीस हजार करोड़। प्रदेश में अधोसंरचना विकास को प्रोत्साहित करने के लिए आठ हजार तीन सौ सत्रह करोड़ रुपए का प्रावधान। प्रदेश के सभी एयरपोर्ट में सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए तीस करोड़ रुपए का प्रावधान। कटघोरा से डोंगरगढ़ रेल लाइन निर्माण को तीव्र गति से करने के लिए 300 करोड़ का प्रावधान। युवा को स्वरोजगार उपलब्ध कराने के लिए छत्तीसगढ़ उद्यम क्रांति योजना प्रारंभ की जाएगी। सौर सिंचाई सुविधाओं को विस्तार देने के लिए 170 करोड़ रुपए का प्रावधान। स्थानीय उत्पादों को बाजार उपलब्ध करने के लिए यूनिटी मॉल की स्थापना की जाएगी। इसके लिए 80 करोड़ रुपए का प्रावधान। 200 करोड़ डीएच की लागत से यूनिटी मॉल की स्थापना होगी। छह लाख छियानवे हजार कृषि पंपों को लाभ दिलाने योजना। बिजली बिल हाफ योजना के लिए एक हजार दो सौ पाँच करोड़ डीएच का प्रावधान। एकल बत्ती के लिए 540 करोड़ डीएच का प्रावधान। मनेन्द्रगढ़ में चिरमिरी नागपुर हाल्ट तक नई लाइन, कटघोरा से डोंगरगढ़ रेल लाइन के लिए 300 करोड़ 400 यूनिट तक हाफ योजना लागू रहेगी। इसके लिए एक हजार दो सौ चौहत्तर करोड़ बजट में दिया गया है। बीपीएल उपभोक्ताओं को 30 यूनिट मुफ्त बिजली भी मिलती रहेगी। सौर सिंचाई योजना में 30 करोड़ का प्रावधान। प्रशासनिक कार्यों में तेजी लाने आईटी को बढ़ावा दिया जाएगा। शासकीय अस्पतालों में लैब टेक्नीशियन के तीन सौ पदों पर भर्ती की जाएगी। दीनदयाल उपाध्याय कृषि मजदूर योजना प्रारंभ करने का इस बजट में प्रावधान किया गया है। प्रत्येक परिवारों को प्रतिवर्ष आर आई हजार की आर्थिक सहायता दी जाएगी। 500 करोड़ का प्रावधान। अटल श्रम शक्ति योजना के लिए 123 करोड़ रुपए का बजट प्रावधान। श्रमेव जयते पोर्टल के विकास के लिए दो करोड़ रुपए प्रावधान। बड़ी घोषणा, पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय रायपुर में फॉरेंसिक साइंस की प्रयोगशाला स्थापित की जाएगी। नवा रायपुर अटल नगर में संगीत महाविद्यालय प्रारंभ किया जाएगा। नवीन औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान पिपरिया में।
राजधानी में साइंस सिटी के लिए चौंतीस करोड़ डीडीएच, स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए 1500 करोड़ रुपए का प्रावधान, सिम्स के नवनिर्माण के लिए 700 करोड़ डेढ़ रुपए का प्रावधान, मेकाहारा रायपुर के लिए सात सौ छिहत्तर करोड़ डडी मनेन्द्रगढ़, कुनकुरी में 220 बिस्तर वाले अस्पताल की स्थापना की जाएगी। ओपी चौधरी के बजट की सीएम।
दोस्तों, आप देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताज़ी खबर ATK NEWS चैनल पर। हर वक्त की नई और ताज़ी खबर के अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।
ओपी चौधरी के बजट की सीएम विष्णुदेव साय ने की सराहना, बोले विकसित छत्तीसगढ़ के सपने को साकार करने वाला बजट। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने कहा है कि छत्तीसगढ़ का वित्तीय वर्ष 2024-25 का बजट आने वाले कई वर्षों तक छत्तीसगढ़ के विकास की दिशा और दशा संवारने वाला बजट है। उन्होंने कहा कि यह बजट प्रदेश का राजस्व बढ़ाने वाला बजट है। इस बजट में कर का कोई नया प्रस्ताव नहीं है, न ही मौजूदा करों की दरों में वृद्धि का कोई प्रस्ताव है। यह बजट सभी वर्गों के समावेशी विकास को सुनिश्चित करने वाला और विकसित छत्तीसगढ़ के सपने को साकार करने वाला बजट है। अमृतकाल का छत्तीसगढ़ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के वर्ष दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित भारत के निर्माण के लक्ष्य को हासिल करने में अग्रणी भूमिका निभाएगा। मुख्यमंत्री साय आज वित्त मंत्री चौधरी द्वारा विधानसभा में वित्तीय वर्ष 2024-25 का बजट प्रस्तुत करने के बाद समिति कक्ष में मीडिया प्रतिनिधियों को संबोधित कर रहे थे। इस अवसर पर उप मुख्यमंत्री अरुण साव और विजय शर्मा, वित्त मंत्री ओपी चौधरी, मुख्य सचिव अमिताभ जैन, मुख्यमंत्री के सचिव पी दयानंद और वित्त सचिव अंकित आनंद भी उपस्थित थे।
दोस्तों, आप देख रहे हैं अभी तक की सबसे बड़ी और ताज़ी खबर ATK NEWS चैनल पर। हर वक्त की नई और ताज़ी खबर के अपडेट के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल को प्यार और सपोर्ट करने के लिए आपको दिल से धन्यवाद।